Happy learning everyone, myself Viren Wadhwa. आज के क्लास में हम QA मॉड्यूल के बिजनेस मैथ्स सेक्शन के chapter number 5 permutations and combination के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले फ्रॉम मॉड्यूल इटसेल्फ। तो लेट्स स्टार्ट विद क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन देखेंगे। हमको बोला गया है the number of ways the letter of the word computer can be rearranged is. अब देखो कंप्यूटर में कितने लोग होते हैं, टोटल 8 लेटर्स हैं। तो 8 लेटर्स को अरेंज करने के हमारे पास कितने तरीके होते हैं? अगर हमारे पास 8 लेटर्स हैं और हमें उन्हें अरेंज करना है तो हमारे पास टोटल 8 फैक्टोरियल तरीके होते हैं और वो होता है 40,320। ठीक है, हमको बोला गया है the number of ways the word computer can be rearranged. देखो कंप्यूटर के टोटल 40,320 तरीके हैं। अब उसमें से हमको बोला है कि कंप्यूटर के अलावा कितने शब्द है, रीअरेंज्ड बोला है। तो इन 40,320 में से एक वर्ड तो कंप्यूटर खुद होगा, तो उसके अलावा हमारे पास कितने तरीके हैं, 40,320 minus one you would get 40,319। तो पहले वाले का जो आंसर होगा वो हमारा बी होगा। ठीक है, सेकेंड क्वेश्चन पे आते हैं। हम लोग को बोला गया है 10 examination papers are arranged in such a way that the best and worst paper never come together. The number of arrangement is. तो देखो हम लोग को बोला गया है बेस्ट और वर्स्ट पेपर साथ में नहीं आने चाहिए। ठीक है, तो कभी भी ऐसा हो कि जहां पे हम लोग को बोला जाए कि कोई चीज नहीं करनी, तो हम लोग उसको सबसे पहले करेंगे और टोटल में से माइनस कर लेंगे। ऐसा होता है ना, हम लोग आपको बोलते हैं कोई चीज नहीं करो, तो हम सबसे पहले वही चीज करते हैं, ह्यूमन नेचर, राइट। तो उसी तरीके से हम लोग को बोला है बेस्ट और वर्स्ट पेपर साथ में नहीं होने चाहिए, तो हम लोग सबसे पहले बेस्ट और वर्स्ट पेपर को साथ में रखेंगे और टोटल वेज में से उसको माइनस कर देंगे। सो, करते हैं। देखो हमारे पास टोटल कितने तरीके हैं, टोटल हमारे पास पेपर्स जो है there are 10 papers. 10 papers को अरेंज करना है हम लोगों को, तो अरेंज करने के जो वेज है दैट आर 10 फैक्टोरियल। 10 पेपर को आपस में अरेंज करने के 10 फैक्टोरियल वेज होते हैं। हम लोग को बोला गया है बेस्ट और वर्स्ट पेपर साथ में नहीं आने चाहिए, तो सबसे पहले हम क्या कर लेते हैं, बेस्ट और वर्स्ट पेपर को साथ में बांध देंगे। कभी भी ऐसा होना कि साथ में करना है किसी चीज को, तो हम लोग क्या करते हैं उसको बांध के एक पर्टिकुलर एंटिटी कंसिडर करते हैं। तो बेस्ट और वर्स्ट पेपर को साथ में बांध दिया। उसके अलावा कितने पेपर बचे हमारे पास, टोटल 8 पेपर्स बचे हैं। ठीक है, तो अब हमारे पास टोटल कितने पेपर हुए, 8 पेपर जो अलग है, जो इंडिविजुअल है, और बेस्ट और वर्स्ट पेपर का एक, तो टोटल पेपर कितने हुए आपके 9, क्योंकि आपने बेस्ट और वर्स्ट पेपर को साथ में बांध दिया है। तो टोटल 9 पेपर्स को अगर हमें अब अरेंज करना है तो उसके टोटल तरीके कितने होंगे, नाइन फैक्टोरियल तरीके होंगे। अब बेस्ट और वर्स्ट पेपर भी तो आपस में अरेंज हो सकते हैं, उसके कितने तरीके हैं, टू फैक्टोरियल, तो हम टू फैक्टोरियल से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब ये चीज तो क्या हुआ, ये चीज अपने को नहीं करनी है, बेस्ट और वर्स्ट पेपर को साथ में नहीं लाना है। तो टोटल में से ये नाइन पेपर्स को अरेंज करने के जो वेज है उसको अपने माइनस कर लेंगे। तो टोटल वेज कितने हैं, देखो टेन फैक्टोरियल वेज है, नाइन पेपर को अरेंज करने के आपने तरीके निकाले, nine factorial into two factorial, तो ये आपका आंसर हो गया। अगर हम ऑप्शन देखें तो ऑप्शन से मैच नहीं कर रहा है, तो पहले आपको ऑप्शन प्रिपेयर करना पड़ेगा या ऑप्शन बनाना पड़ेगा। अब आप टेन फैक्टोरियल को क्या लिख सकते हो, ten into nine factorial, right. किसी का भी फैक्टोरियल होता है तो हम वो नंबर इंटू उससे एक कम फैक्टोरियल लिखते हैं, minus nine factorial into two factorial. Two factorial कितना होता है, टू, ठीक है। अब देखो यहाँ पे nine factorial nine factorial common निकल रहा है, नाइन फैक्टोरियल को कॉमन निकाल लो, अंदर लिख लो ten minus two, you would get the answer as nine factorial into eight. तो करेक्ट आंसर है आपका नाइन फैक्टोरियल इंटू एट, तो that is C, C is the correct answer. Next question इसी के तरह का क्वेश्चन है, बस ऐसे वे में पुट किया गया है जो आप लोग को नहीं पसंद है, दैट इज वेरिएबल्स। तो यहाँ पे आप लोग को नंबर ऑफ पेपर्स नहीं दिए, वेरिएबल के टर्म्स में आपको बोला गया और आंसर निकाल के बताना है। अगर मैं आप लोगों को पहले एक शॉर्टकट दे देता हूं, जो सिक्सटीन्थ क्वेश्चन है उस बेसिस पे आप सेवनटीन्थ क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, फिर हम इंडिविजुअली भी सेवनटीन्थ क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो देखो हमारा जो सिक्सटीन क्वेश्चन था उसमें टोटल पेपर्स कितने थे, टेन, और हमारा जो आंसर आया है वो आंसर क्या आया है, नाइन फैक्टोरियल इंटू एट। तो अगर मैं टेन को लिखना चाहूं तो एन तो हमारा टेन है, ऐसा समझ लेते हैं कि टोटल पेपर्स हमारे टेन है, दैट इज एन। अब मैं नाइन को क्या लिख सकता हूं, देखो टेन माइनस वन का फैक्टोरियल, और एट को क्या लिख सकता हूं, टेन माइनस टू। तो मैं एट को क्या लिख सकता हूं, टेन माइनस टू, ठीक है। अब टेन की जगह पे हम एन लिख लेते हैं, टेन की जगह पे हम एन लिख लेंगे, देखो क्या आएगा, एन माइनस वन का factorial into n minus two. अगर हमारे पास एन पेपर्स होते तो यही चीज अगर हम लोग करनी होती तो आंसर क्या होता, एन माइनस वन का factorial into n minus two. तो करेक्ट आंसर जो हो जाएगा आपका सेवनटीन का, दैट इज ए, ठीक है। ये हो गया कि अगर आपको ऊपर वाला क्वेश्चन आता है तो आप कैसे सॉल्व करोगे। मान लो ऊपर वाला क्वेश्चन है ही नहीं तो आप सेवनटीन क्वेश्चन को इंडिविजुअली सॉल्व करने का देखते हैं। हमको क्वेश्चन में बोला गया है there are n articles which are arranged in such a way that two particular articles never come together. तो हमारे पास एन आर्टिकल्स है, उसमें से दो आर्टिकल्स को साथ में नहीं आना है, ऐसा बोला गया है। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है किसी को साथ में नहीं आना है तो हम टोटल में से उसके साथ में आने के तरीके माइनस कर लेते हैं। तो हमारे पास देखो टोटल एन आर्टिकल्स हैं, ठीक है, उसमें से आप लोग को बोला गया है कि जो दो आर्टिकल्स है वो साथ में नहीं आने चाहिए। तो सबसे पहले हम क्या कर लेते हैं, एन आर्टिकल्स को एन आर्टिकल्स जो है हमारे पास उसको अरेंज करने के कितने तरीके होते हैं, एन फैक्टोरियल। ठीक है, अब इन एन आर्टिकल्स में से हम दो आर्टिकल्स को साथ में रख लेते हैं। Let us assume article 1 और आर्टिकल 2 को हमने साथ में रख लिया, दो आर्टिकल्स चले गए, तो एन आर्टिकल्स में से दो आर्टिकल्स चले गए तो बचे कितने, सोचो, एन माइनस टू। जैसे 10 आर्टिकल्स थे, दो आर्टिकल्स साथ में बिठा दिए थे तो बचे कितने थे, 8 आर्टिकल्स। वैसे ही एन आर्टिकल्स है उसमें से दो आर्टिकल्स को साथ में बिठा दिया तो बचे कितने, एन माइनस टू। तो अब देखो टोटल आर्टिकल्स यहाँ कितने हैं, अब टोटल आर्टिकल्स देखेंगे तो एन माइनस टू है और ये एक, एक एंटिटी आर्टिकल 1 और 2 की वो है, तो टोटल आर्टिकल्स कितने हो गए देखो यहाँ n minus one. N minus one articles को अरेंज करना है तो उसको अरेंज करने के कितने तरीके होंगे, एन माइनस वन का फैक्टोरियल, और आर्टिकल 1 और आर्टिकल 2 को साथ में अरेंज करने के दो फैक्टोरियल तरीके। तो अब टोटल आर्टिकल्स थे हमारे एन फैक्टोरियल, यहाँ पे उन दोनों के साथ आने वाले के तरीके हमको मिल गए हैं। हमको क्वेश्चन में बोला है साथ नहीं आ सकते तो हम टोटल में से साथ आने वाले तरीके माइनस कर देंगे। You would get n factorial minus n factorial n minus one का फैक्टोरियल इंटू टू फैक्टोरियल। अब इसको थोड़ा सा सॉल्व करते हैं, हम एन फैक्टोरियल को लिख सकते हैं n into n minus one का फैक्टोरियल और टू फैक्टोरियल को हम लिख सकते हैं 2। हम यहाँ पे देखेंगे कॉमन क्या आ रहा है, एन माइनस वन का फैक्टोरियल कॉमन आ रहा है, तो आप एन माइनस वन के फैक्टोरियल को कॉमन ले लो, अंदर लिखोगे एन माइनस टू। तो यही आंसर आया है जो मैंने आप लोगों को पहले बताया था अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन नंबर 16। ठीक है, सेम आंसर है, तो you would get the correct answer as A जो अपने ने किया है ट्रिक से भी, जो ऊपर वाला क्वेश्चन अगर हमें आता है उससे, और अगर हम लोगों को ये पूरा क्वेश्चन इंडिविजुअली सॉल्व करना है तो कैसे कर सकते हैं वो भी हमने देख लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, नाइनटीन्थ जो क्वेश्चन है उस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं उसके मैं आपको दो एग्जाम्पल्स दे दूंगा, जैसे आप लोग को याद रहेगा कि ऐसे टाइप के क्वेश्चंस को हम कैसे सॉल्व करते हैं। ठीक है, तो हम लोग को बोला गया, देखो क्या बोला है, the sum of all four digit numbers containing the digits 2 4 6 8 without repetition. तो हमारे पास चार डिजिट्स है, 2 4 6 और 8। ठीक है, उससे बनने वाले जितने भी नंबर्स हैं उन सबका सम कैलकुलेट करना है। तो जब भी आपको सम पूछा जाएगा तो आप कैसे कैलकुलेट करेंगे, मैं आपको एक फॉर्मूला बता रहा हूं, वो अप्लाई करना है। ठीक है, तो फॉर्मूला इज तीन लोगों का मल्टीप्लीकेशन होता है। ठीक है, सबसे पहला सम ऑफ ऑल डिजिट्स, यहाँ पे हम लोग को लिखना है सम ऑफ ऑल डिजिट्स लिखना है, फिर यहाँ पे लिखना है एन माइनस वन का फैक्टोरियल, और यहाँ पे लिखना है 1 जितने डिजिट्स है वो। ठीक है, समझाता हूं मैं। हमको क्या बोला है, देखो 2 4 6 8 है हमारे पास, यहाँ पे कितने डिजिट्स है, चार डिजिट्स है।
अगर हम इन चार डिजिट्स का सबसे पहले सम करेंगे, फॉर्मूला क्या कहता है, सबसे पहले सबका सारे डिजिट्स का सम करो। तो हम टू फोर सिक्स एट सबका सम करते हैं, तो टू फोर सिक्स एट का आप सम करेंगे तो आएगा ट्वेंटी, तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे ट्वेंटी, ठीक है। फिर आप लिखेंगे एन माइनस वन का फैक्टोरियल, यहाँ पे कितने डिजिट्स है, चार डिजिट्स है, तो four minus one that is three, उसका फैक्टोरियल। और चार डिजिट्स थे इसलिए हमने चार बार वन लिखा है, तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे वन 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 वन, तो twenty into six into one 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 one, तो यहां से जो आपका आंसर होगा that is one three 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 two zero, ठीक है। तो टू फोर सिक्स एट से जितने भी नंबर्स बन सकते हैं उन सबका अगर हम सम करेंगे तो that is one three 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 two zero. एक और एग्जांपल ले लेते हैं, यहीं पे अगर मैं आपको बोलता हूँ वन थ्री फाइव सेवन नाइन से आप एक फाइव डिजिट नंबर बनाओ, जितने भी नंबर बने उन सबका सम कैलकुलेट करके बताओ। तो हम लोगों को क्या पता है कि हम लोग को तीन का मल्टीपल करना होता है, तीन फॉर्मूला में तीन चीजें, उन तीनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा आंसर आ जाता है। वन थ्री फाइव सेवन नाइन यहाँ पे कितने नंबर्स है, पांच नंबर्स है, इन सबका पहले सम करते हैं। तो देखो सम करेंगे तो seven plus three ten, ten plus six sixteen और नाइन ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पे आपका जो सम हो जाएगा that is twenty five, ठीक है। फिर हमारे पास एक फाइव डिजिट नंबर बनाना है, टोटल एन की वैल्यू फाइव है, उसमें से वन को माइनस करेंगे तो n minus one that is five minus one, उसका फैक्टोरियल करेंगे तो फोर फैक्टोरियल आएगा। एंड हम लोग को लास्ट में किससे मल्टीप्लाई करना होता है, वन से। वन कितनी बार लिखना है, जितने डिजिट्स है उतनी बार। तो यहाँ पे फाइव डिजिट नंबर बनाना है आप लोगों को, तो फाइव बार वन लिखेंगे, वन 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 वन, चार बार हुआ, एक पांच बार। इसको सॉल्व करोगे you would get the answer, ठीक है। तो ऐसे टाइप के क्वेश्चन इस तरीके से सॉल्व करने होते हैं। मैंने आपको दो एग्जाम्पल दे दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, हमको बोला गया है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में the number of four digit numbers greater than five thousand that can be formed out of digits three four five six seven. तो हमको बोला गया है थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन में से हमको फोर डिजिट नंबर बनाना है, ठीक है, चार डिजिट नंबर बनाना है। अब ये सारे के सारे नंबर फाइव थाउजेंड से बड़े होने चाहिए, तो वो फाइव थाउजेंड से बड़े कब होंगे, जब वो फाइव से स्टार्ट होते हो, या वो सिक्स से स्टार्ट होते हो, या वो सेवन से स्टार्ट होते हो। तो अगर मैं यहाँ पे फाइव को फिक्स कर देता हूँ तो फाइव से स्टार्ट होने वाले जितने भी फोर डिजिट नंबर्स होंगे वो सारे के सारे फाइव थाउजेंड से बड़े होंगे। सिमिलरली सिक्स से स्टार्ट करने वाले भी और सेवन से स्टार्ट होने वाले भी सारे के सारे जो हमारे नंबर्स हैं वो फाइव थाउजेंड से बड़े होंगे। अभी देखो हमारे पास कितने नंबर्स है इधर, three four five six seven, total number जो है हमारे पास पांच है।
उसमें से हम लोग एक नंबर को सिलेक्ट कर चुके हैं, ठीक है। अब हम लोग कितना नंबर सिलेक्ट करना बाकी है, फाइव सिलेक्ट हो गया, कितना नंबर सिलेक्ट करने बाकी है, तीन नंबर्स आपको सिलेक्ट करने बाकी है आउट ऑफ फोर नंबर्स। तो चार नंबर में से अगर आपको तीन नंबर सिलेक्ट करने होते हैं तो उसके सिलेक्ट और अरेंज करने होते हैं तो उसके तरीके कितने होते हैं, फोर पी थ्री। तो फोर पी थ्री अगर हम सॉल्व करते हैं तो आंसर आता है four into three into two, four three ज़ा ट्वेल्व, टू ज़ा ट्वेंटी फोर, तो हमारे यहाँ से ट्वेंटी फोर तरीके होंगे। सिमिलरली अगर हम सिक्स को पहले पोजीशन पे फिक्स कर देते हैं तो उसके अलावा भी तीन पोजीशन बचती है, इन तीन पोजीशंस को भरने के टोटल तरीके होंगे अगेन फोर पी थ्री। तो फोर पी थ्री ट्वेंटी फोर आएगा, फोर पी थ्री यहां से भी आएगा, वो ट्वेंटी फोर हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी गया, तो टोटल ट्वेंटी फोर आया है। कितनी बार आया है देखो, तीन बार आया है twenty four, twenty four, twenty four, twenty four को प्लस करेंगे, you would get the answer as seventy two. तो करेक्ट आंसर यहाँ पे ए होगा, इसका आंसर डी था, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हम लोग को बोला गया है कि हमारे पास वर्ड है डॉटर, उसमें हम लोगों को एक रेस्ट्रिक्शन दिया है, that is if the letters of the word daughter are to be arranged so that vowel occupy the odd places, then find the number of different words. तो restriction क्या है, जो हमारा vowel होना चाहिए वो सिर्फ और सिर्फ odd places पे ही होना चाहिए। तो let's take an example, हमारे पास word है daughter, तो D A U G H T E R, यहाँ पे vowels कितने, A U और E, जो बच्चे हैं वो हमारे कॉन्सोनेंट्स हैं, ठीक है। अब हमको बोला गया है डॉटर वर्ड है वो एक एट लेटर वर्ड होता है, one two three four five six seven eight, ठीक है। हमारे पास वॉवल्स हैं तीन, हमको बोला गया है वॉवल्स जो है वो ऑड प्लेसेस ऑक्यूपाई करने चाहिए, राइट। तो हम ये देख लेते हैं कि हमारे पास यहाँ पे ऑड प्लेसेस कितनी है। तो यहाँ पे ऑड प्लेसेस देखो कितनी है, first place, third place, fifth place, seventh place. तो there are total four odd places, जिसमें से हम लोगों को तीन प्लेसेस सिलेक्ट करनी है और वहां पे वॉवल्स को बिठाना है। चार प्लेसेस में से तीन प्लेसेस सिलेक्ट करके अरेंज करने के कितने तरीके होते हैं, we know that four odd places में से तीन वॉवल्स आ जाएंगे वहां पे, तो वो तरीके होंगे फोर पी थ्री। तो let us take an example कि यहाँ पे चार प्लेस है और इधर वॉवल एक वॉवल वन आके बैठ गया, इधर वॉवल टू आके बैठ गया, इधर वॉवल थ्री आके बैठ गया, तो तीन वॉवल्स ने जगह ले ली है। अब बचे पांच कॉन्सोनेंट्स, पांच कॉन्सोनेंट्स को पांच जगहों पे बैठना है, तो उसके कितने तरीके होंगे, फाइव फैक्टोरियल तरीके होंगे। फाइव फैक्टोरियल हमको पता है एक सौ बीस होता है। फोर पी थ्री अगर हम कैलकुलेट करते हैं तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, टू ज़ा ट्वेंटी फोर होता है, तो ट्वेंटी फोर इंटू ट्वेल्व करेंगे तो you would get the answer as two eight eight zero. तो करेक्ट आंसर यहाँ पे ए हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। हमको क्वेश्चन में बोला गया है how many arrangements can be made out of letters of the word draught, the vowels never being separated.
वॉवल्स को कभी भी अलग नहीं बिठाना है, मतलब वो लोग इनडायरेक्टली ये कहना चाह रहे हैं कि वॉवल्स को साथ में बिठाना है। तो यहाँ पे देखो वॉवल्स कितने हैं हमारे पास, ए और यू, इन दोनों को साथ में बिठाना है। मैंने अभी आपको सिखाया, कभी भी दो लोगों को साथ में बिठाना होता है तो हम लोगों को उसको बांध के एक एंटिटी कंसिडर करना होता है। उसके बाद देखो क्या क्या बचेंगे, डी बच रहा है, आर बच रहा है, ए यू तो आ गया, जी बच रहा है, एच बच रहा है और टी बच रहा है। तो टोटल देखो कितने लोग हैं इधर, एक दो तीन चार पाँच छह, total there are six people. Six people can be arranged in six factorial ways, right. But आप एक चीज भूल रहे हो, क्या है आपको पता है, दैट इज ए और यू जो है वो आपस में भी अरेंज कर सकते हैं, कितने तरीकों से, टू फैक्टोरियल तरीकों से। तो सिक्स फैक्टोरियल इज हमारा 720 और टू फैक्टोरियल इज टू, तो you would get the answer as 1440। तो टोटल वेज जो है ड्रॉट, उसको वॉवल्स को साथ में अरेंज करना है, तो टोटल वेज हमारे 1440 हो जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट टाइप का क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में से एक है। हमको क्वेश्चन में बोला गया है there is a family of four brothers and three sisters, और उनको हमें रो में अरेंज करना है। हमको बोला गया in how many ways they can be seated if all the sisters sit together. Again वही क्वेश्चन है, देखो हमको सबको साथ में बिठाना है। जब हमें सबको साथ में बिठाना होता है तो क्या करना होता है हमें पता है, देर आर थ्री सिस्टर्स जिन्हें आपको साथ में बिठाना है। तो let's take an example, sister one, sister two, sister three, उनको हमें साथ में अरेंज करना है। उसके अलावा क्या है, देखो हमारे पास चार ब्रदर्स है, B one, B two, B three and B four. कितने लोग हैं यहाँ पे आप लोग गौर कर पा रहे हैं, चार ब्रदर है और एक सिस्टर का पेयर है, तो टोटल यहाँ पे पीपल है फाइव। फाइव पीपल को अरेंज करने के टोटल कितने तरीके होते हैं, फाइव फैक्टोरियल तरीके होते हैं। ये तीन सिस्टर्स आपस में थ्री फैक्टोरियल तरीकों से अरेंज कर सकती है। फाइव फैक्टोरियल हमारा 120 होता है, थ्री फैक्टोरियल हमारा सिक्स होता है। You would get the answer as 720। ये आपके फर्स्ट पार्ट का आंसर हो जाएगा। आपको सेकेंड पार्ट का आंसर निकालना है। आपको बोला गया है no two sisters sit together. जब भी ऐसे क्वेश्चन आए किसी को साथ में नहीं बिठाना है, नो टू सिस्टर्स, कोई भी दो सिस्टर्स साथ में नहीं बैठनी चाहिए। कभी भी आप लोग को ऐसा क्वेश्चन आएगा तो क्या करना है, देखो हमको क्या करना है, सिस्टर्स को अलग करना है। सिस्टर्स को अलग कौन करेंगे, ब्रदर्स, राइट। ब्रदर्स को अगर मैं अल्टरनेट पोजीशंस पे बिठा दूं तो वो सिस्टर्स को अलग कर सकते हैं। तो कभी भी ऐसा क्वेश्चन आए ना जहां पे आप लोगों को कोई भी दो लोगों को साथ में नहीं बिठाना है, तो उनके अलावा वाले लोगों को पहले आप बिठा दो, ठीक है। तो हमारे पास देखो दो सिस्टर्स हैं, मतलब सिस्टर्स को साथ में नहीं बिठाना, तो सिस्टर के अलावा कौन है, ब्रदर्स, तो उनको सबसे पहले बिठा देंगे, B one B two B three and B four. तो हमारे पास चार ब्रदर्स हैं जिनको हमने साथ में नहीं, अल्टरनेट अल्टरनेट वेज में बिठा दिया अलग अलग जगह पे। अब देखो ये चार ब्रदर्स जो है वो आपस में कितने तरीकों से अरेंज करेंगे, तो चार ब्रदर्स को अरेंज करने के तरीके हैं फोर फैक्टोरियल। अब मैं आपसे पूछूंगा ब्रदर के आजू बाजू में कितनी जगह खाली है जहां पे सिस्टर बैठ सकती है, तो आप लोग बोलोगे सर चार जगह खाली होगी, चार ब्रदर्स है, जो कि एक गलत आंसर है। आप लोग गौर करेंगे तो ब्रदर्स के आजू बाजू में there are total five places which are empty, there are total five places that are empty, right. अब इन पांच जगहों में से अगर कोई भी तीन जगह सिस्टर सिलेक्ट करके बैठ जाएगी तो हमारी जो सिस्टर्स है वो अलग हो जाएगी। तो पांच जगहों में से तीन जगह सिलेक्ट करके बैठने के कितने तरीके होते हैं, फाइव पी थ्री तरीके होते हैं, ठीक है। We know that four factorial twenty four होता है, फाइव पी थ्री आप कैलकुलेट करेंगे तो five into four into three आ जाएगा, that is five four ज़ा ट्वेंटी थ्री ज़ा सिक्सटी, ठीक है। अब सिक्सटी को आप ट्वेंटी फोर से मल्टीप्लाई करेंगे, जो आंसर आएगा वो आपका फाइनल आंसर है, ठीक है। तो ट्वेंटी फोर फाइव ज़ा वन फोर वन ट्वेंटी होता है, तो यहाँ पे one four four zero is the final answer, ठीक है। तो कभी भी ऐसे क्वेश्चंस आए जहाँ पे दो लोगों को साथ में नहीं बैठना है, तो हम लोग को सबसे पहले उनके अलावा वाले लोगों को पहले अरेंज करना होता है और उसके बाद सॉल्व करना होता है। ऐसा एक और क्वेश्चन है, देखेंगे। यहाँ पे हम लोग को बोला गया है six boys and five girls are to be seated for a photograph in a row such that, अब यहाँ पे ना बहुत इंपॉर्टेंट चीज बोली है, that is no two girls sit together, no two boys sit together. आप लोग सोच रहे होंगे कि सर ये वाले क्वेश्चन में और ऊपर वाले क्वेश्चन में क्या ही डिफरेंस है, बहुत ज्यादा डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है मैं आपको बताता हूं। ये लोग यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि ब्रदर्स भी साथ में नहीं, बॉयज भी साथ में नहीं बैठने चाहिए, गर्ल्स भी साथ में नहीं बैठने चाहिए। इसका मतलब अल्टरनेट होता है, ठीक है, अल्टरनेट सेटिंग करनी है। और आपको अब आप सोचोगे कि ऊपर वाले क्वेश्चन में भी तो सर अल्टरनेटिव बिठाया है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। देखो हमारे पास ये पांच प्लेसेस थी, एक एग्जांपल के तौर पे समझाता हूं कि क्यों ऊपर वाला क्वेश्चन और नीचे वाला क्वेश्चन अलग अलग है। अगर हमारे पास ये बी वन है, ये बी टू है और ये बी थ्री है और ये बी फोर है, अगर सिस्टर वन यहाँ आ गई, सिस्टर टू यहाँ आ गई और सिस्टर थ्री यहाँ आ गई, तो देखो क्या अल्टरनेट बैठे ये लोग? नहीं, यहाँ पे दो बॉयज साथ में हो गए। तो अल्टरनेट बैठना और दो लोगों को साथ में नहीं बिठाना वो दोनों अलग बातें हैं। यहाँ पे हमें कैसे पता चला कि अल्टरनेट ही बिठाना है, क्योंकि बोला गया है दो बॉयज को भी साथ में नहीं बैठना है और दो गर्ल्स को भी साथ में नहीं बैठना है। तो अल्टरनेट बिठाने के कितने तरीके हैं वो देख लेते हैं। हम लोग को बोला गया there are total six boys and five girls. जब भी अल्टरनेट वाले क्वेश्चंस आए तो सबसे पहले जो लोग लेस इन नंबर है, याद रखेंगे, जो लोग लेस इन नंबर है उनको हम पहले अरेंज करेंगे।
ठीक है, तो करेंगे। ओ मुझे हिंदी आता है, ठीक है। तो पहले अरेंज करेंगे। हम लोगों को बोला गया यहाँ पे देखो छह बॉयज है और फाइव गर्ल्स हैं, कौन लोग कम है देखेंगे। फाइव गर्ल्स, द गर्ल्स का नंबर कम है तो पहले गर्ल्स को अरेंज कर लो। Girl one, girl two, girl three, girl four and girl five. ये फाइव गर्ल्स आपस में कितने तरीकों से अरेंज होंगी, आप लोग को आंसर पता है, फाइव फैक्टोरियल तरीकों से अरेंज होंगी। अब गर्ल्स के आजू बाजू में देखेंगे कितनी जगह खाली है, छह जगह खाली है। अब ये छह जगह पे कौन बैठने वाले हैं, छह बॉयज बैठने वाले हैं। छह जगह पे छह बॉयज को बिठाने के टोटल सिक्स फैक्टोरियल वेज होते हैं। तो correct answer would be five factorial into six factorial. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में जो फोर्थ वाला क्वेश्चन है वो बहुत अच्छा सवाल है, ध्यान देंगे। थर्ड वाला पहले कर लेते हैं। हमको बोला गया है if 50 different jewels can be set to form a necklace then the number of ways is. तो हमारे पास देखो 50 जूल्स है और उसमें हम लोग को नेकलेस बनाना है। जब भी नेकलेस बनाने वाले टाइप के क्वेश्चन आएंगे या बीड्स को अरेंज करने वाले क्वेश्चन आएंगे तो हमें n माइनस वन का फैक्टोरियल डिवाइड बाय टू करना होता है। तो यहाँ पे 50 डिफरेंट जूल्स है तो 50 माइनस वन करेंगे उसका factorial divide by two, you will get the answer as 49 factorial divide by two. तो करेक्ट आंसर यहाँ पे बी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। हमको बोला गया है three ladies and three gents can be seated at a round table so that any two and only two of the ladies sit together. हमको बोला गया है तीन लेडीज हैं, ध्यान से सुनना, ये क्वेश्चन अच्छा है, ठीक है, आराम से सुनेंगे, मेरे साथ लिखेंगे। थ्री लेडीज है, थ्री जेंट्स है, उनको हमें ना एक राउंड टेबल पे अरेंज करना है, ठीक है, राउंड टेबल पे अरेंज करना है। बोला गया है कि तीन लेडीज में से दो ही लेडीज साथ में बैठनी चाहिए और सिर्फ दो लेडीज साथ में बैठनी चाहिए। तो मैंने देखो क्या किया है, पहले तीन जेंट्स को बिठा दिया है, ठीक है। तो पहले हमने क्या किया, थ्री जेंट्स को एक सर्कल में अरेंज कर दिया है। तीन जेंट्स को सर्कल में अरेंज करने के कितने तरीके होंगे, थ्री माइनस वन का factorial, two factorial that is two, ठीक है। जेंट्स को अरेंज करना है, सर्कल में अरेंज करने के वेज होते हैं एन माइनस वन का फैक्टोरियल आपको पता होगा। तो ये पहला जेंट्स यहाँ पे आके बैठ गया, दूसरा यहाँ पे और तीसरा यहाँ पे। तो ये पहला किया हमने काम। सेकेंड काम देखो हम क्या कर रहे हैं, हमारे पास तीन लेडीज हैं, उसमें से हम दो लेडीज जिनको साथ में बैठना उनको हम सिलेक्ट कर लेते हैं। तो तीन लेडीज में से दो लेडीज का एक ग्रुप बनाना है हमें, तीन लेडीज में से दो लेडीज का एक ग्रुप बनाना है।
तो उसका ग्रुप बनाने के कितने तरीके, थ्री पी टू तरीके, that is total six ways. ठीक है, हमारे पास तीन लेडीज है, उसमें से दो लेडीज को साथ में बिठाना है ना, तो तीन में से दो लेडी को पहले सिलेक्ट करना पड़ेगा और अरेंज करना पड़ेगा। तो तीन लेडीज में से दो लेडीज को सिलेक्ट करके अरेंज कर लिया थ्री पी टू तरीके। अब ये जो तीन लेडीज का ये जो ग्रुप है ना, उसके पास बैठने के वेज कितने हैं वो देखो, ध्यान से सुनना। ये जो तीन लेडीज का ग्रुप है उसके पास बैठने के कितने तरीके हैं, कितनी जगह खाली है सामने देखो, ये फर्स्ट प्लेस, ये सेकंड प्लेस और ये थर्ड प्लेस। यहाँ पे तीन जगह एम्प्टी है जहां पे गर्ल्स बैठ सकती है, गर्ल्स का ग्रुप बैठ सकता है। तो ये जो ग्रुप को सिट करने के, बैठने के वेज है, that are total three ways. ये जो तीन लेडीज का आपने ग्रुप बनाया ना, तीन में से दो लेडीज को सिलेक्ट किया, उसका एक ग्रुप बनाया है, उस ग्रुप को बिठाना है, तीन जगह है हमारे पास, उसमें से कोई भी एक जगह पे बैठ जाएंगे वो लोग। Let us take an example कि वो जो ग्रुप है वो यहां आके इस जगह को भर दिया है। दो लेडीज को आप बिठा चुके हो, जो लास्ट लेडी को बिठाना है, जो लास्ट लेडी है, अब उसको बैठने के कितने तरीके हैं देखो। लास्ट लेडी को बैठने के ये एक और ये दो तरीके हैं, तो लास्ट लेडी को बिठाने के there are total two ways. तो अगर हम टोटल वेज निकालना चाहें कि टोटल वेज हमारे पास कितने हैं, तो हम लोग ने सबसे पहले जेंट्स को सर्कल में अरेंज किया टू फैक्टोरियल तरीकों से, तो that is to. फिर हमने थ्री लेडीज में से दो लेडी का ग्रुप बनाया छह तरीकों से, that is six. फिर जो ग्रुप आया ना, वो ग्रुप को बिठाना भी तो है, तो ग्रुप को बिठाने के कितने तरीके हैं देखो थ्री, और जो लास्ट लेडी है उसको बिठाने के कितने तरीके देखो दो, तो सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स, टू ज़ा सेवेंटी टू वेज से हम ये चीज को कर सकते हैं। तो correct answer is C. This is a very good question, ध्यान से करना इसे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, सिक्स और सेवन भी अच्छे क्वेश्चंस हैं, मैं सिक्स और सेवन सिखा देता हूं, चलो इजी है, अच्छे भी है, पर हमको बोला गया है the number of arrangement of ten different things. हमारे पास दस अलग अलग चीजें हैं, taken four at a time in which one particular thing always occurs. तो मेरे पास दस चीजें हैं, ठीक है। अगर मुझे एक म्यूचुअल फंड बनाना है, पोर्टफोलियो बनाना है, दस म्यूचुअल फंड्स मेरे पास ऑप्शन है, उसमें से मैं चाहता हूं कि मेरे को एक फंड तो मुझे पसंद ही पसंद है, ठीक है, और उसको मैं रखना ही चाहता हूं मेरे पोर्टफोलियो में। तो दस में से चार लोगों को सिलेक्ट करने के कितने तरीके ये हमें कैलकुलेट करके बताने हैं, जहां पे वो एक पर्टिकुलर थिंग को मैं अरेंज करना चाहता ही हूं, मतलब अपने अरेंजमेंट में लेना ही चाहता हूं। तो एग्जाम्पल लेते हैं, हमारे पास चार चीजें लेनी है। Let us take an example कि हमें ए थिंग को यहाँ पे रखना ही है, तो दस में से एक चीज उठा के मैंने यहाँ पे तो रखी दी है क्योंकि मुझे ये चाहिए ही, इज अ पर्टिकुलर थिंग, तो इसको निकालने के तरीके काउंट नहीं करेंगे, यही पर्टिकुलर चीज मुझे अपने पोर्टफोलियो में चाहिए, तो दिस इज ए, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग को बोला गया है कि there are total ten things, उसमें से एक चीज यहाँ पे आ गई तो कितनी थिंग्स बची, नाइन थिंग्स आर लेफ्ट.
ठीक है, नाइन थिंग्स हमारे पास यहाँ पे बची है। अब मुझे एक बात बताओ, वो नौ चीजों में से यहाँ पे इस जगह को भरने के देर आर टोटल कितने वेज, या ऐसे सोच लो इन नाइन थिंग्स को जो हम लोग ने बची है उसमें से कितनी थिंग्स सिलेक्ट करनी है, थ्री थिंग्स, राइट, क्योंकि वो एक तो आनी ही चाहिए। तो नाइन में से तीन चीजों को सिलेक्ट करने के टोटल वेज होते हैं नाइन पी थ्री, ठीक है, तो that is nine into eight into seven. अब है ना एक चीज, एक गलती लोग कर लेते हैं, वो गलती क्या है वो अभी मैं आपको बताता हूँ। आप लोग ने भी नाइन पी थ्री किया होगा पर आपका आंसर नहीं आएगा। क्यों नहीं आया है? क्योंकि आपने ये जो ए है, ये जो आपने पहली चीज ली है, इसकी अरेंजमेंट कौन काउंट करेगा? इसकी अरेंजमेंट काउंट करना भूल गए हो आप। ये जो ए है वो पहली जगह पे भी बैठ सकता है, दूसरी जगह पे भी, तीसरी जगह पे भी, चौथी जगह पे भी। ए को अरेंज करने के there are total four ways जो आप काउंट करना भूल चुके हैं। इस वजह से यहाँ पे बस हमें इंटू फोर भी करना होगा। तो nine into eight into seven into four करेंगे तो देर आर टोटल हमारे दो हजार सोलह वेज जिससे हम ये चीज कर सकते हैं। ठीक है, तो करेक्ट आंसर जो होगा वो हमारा बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। हमको बोला गया था number of permutations of ten different things. Again question में बोला है दस चीजें हैं taken four at a time in which one particular thing never occurs. हमें ये पोर्टफोलियो में म्यूचुअल फंड तो चाहिए ही नहीं, इसके रिटर्न्स अच्छे नहीं है, तो उसको हटा दिया आपने, बोला मुझे ये नहीं चाहिए। तो इसके अलावा वो दस चीजों में से आपने एक चीज तो हटा दी, तो कितनी चीजें बाहर बची है? नाइन थिंग्स बची है। उसमें से आपको कितनी चीजों को सिलेक्ट और अरेंज करना है? चार चीजों को सिलेक्ट करके अरेंज करना है। तो नौ में से चार चीजों को सिलेक्ट करके अरेंज करने के टोटल तरीके होते हैं नाइन पी फोर। तरीके निकालेंगे आप, nine into eight into seven into six करेंगे, you would get the answer as C, that is three thousand and twenty four. तो करेक्ट आंसर सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। हम लोग को बोला गया the number of numbers lying between ten and thousand that can be formed with digit two three four zero eight nine. हमारे पास टोटल छह डिजिट्स है और हमको दस और हजार के बीच में नंबर बनाने हैं। दस एक टू डिजिट नंबर है, हजार एक थ्री डिजिट नंबर है। तो आपको बोला गया है कितने टू डिजिट नंबर बना सकते हो और कितने थ्री डिजिट नंबर बना सकते हो, वो दोनों बना के दिखाओ। ठीक है, तो टू डिजिट नंबर बनाने के तरीके देखते हैं। देर आर सिक्स डिजिट्स, यहाँ पे कितने डिजिट्स बैठ सकते हैं? देखो यहाँ पे कितने डिजिट्स बैठ सकते हैं, जीरो के अलावा सब बैठ सकते हैं, राइट। Two three four eight nine, तो इस जगह को भरने के there are total five ways. ठीक है, इस जगह को भरने के there are total कितने वेज? फाइव वेज, ठीक है, फाइव वेज। इस जगह को भरने के कितने तरीके हैं? देखो अगर मान लो हमारे पास two three zero two four zero eight nine है, जिसमें से आपने टू को बिठा दिया अगर, तो अब तो सेकेंड पोजीशन पे जीरो आ सकता है ना, तो सेकेंड पोजीशन पे जीरो आ सकता है, तो अगेन सेकेंड जो हमारा जगह है उसको भरने के there are again total five ways. तो फाइव इंटू फाइव करेंगे तो there are total twenty ways in which a two digit number can be formed. अगर यहीं पे मैं आप लोग को बोलता हूँ कि मुझे एक थ्री डिजिट नंबर कैलकुलेट करके बताओ, तो आप लोग बोलेंगे पहली जगह पे पांच लोग बैठ सकते हैं, दूसरी जगह पे पांच लोग और तीसरी जगह पे चार लोग, और इन सबका मल्टीप्लिकेशन कर लेंगे तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फोर ज़ा हंड्रेड वेज आ जाएंगे, ठीक है। तो there are total one hundred ways to these thing, to do these things. हमारे पास देखो total two three four zero eight nine, छह लोग हैं। पहली जगह पे पांच लोग बैठ सकते हैं, दूसरी जगह पे पांच, ठीक है। तो देर आर टोटल कितने वेज देखो हंड्रेड और ट्वेंटी, तो there are total one hundred and twenty ways जितने तरीके से आप ये चीज कर सकते हैं, ठीक है। तो दस से हजार के बीच में दो डिजिट नंबर भी बन सकते हैं और एक थ्री डिजिट नंबर भी बन सकता है। तो देर आर, अच्छा ओके, तो यहाँ पे मैंने फाइव फाइव ज़ा गलत लिख दिया है, दैट इज टोटल ट्वेंटी फाइव, तो इधर सही कर देते हैं इसको। तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव होता है, तो यहाँ पे ट्वेंटी फाइव वेव्स और यहाँ पे हंड्रेड आए, तो हंड्रेड और ट्वेंटी फाइव को प्लस करेंगे तो you would get at one hundred and twenty five ways. तो माफ़ कीजिए, करेक्ट आंसर इज one hundred and twenty five. तो टू डिजिट नंबर बनाने के फाइव इंटू फाइव तरीके, that is twenty five, and three digit number बनाने के फाइव इंटू फाइव इंटू फोर तरीके, दैट इज हंड्रेड। तो टोटल one hundred and twenty five ways हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। हमको क्वेश्चन में बोला गया है the number of arrangements in which the letter of the word Monday be arranged so that the words thus formed begin with N and do not end with N. तो बोला गया है मंडे है, मंडे में टोटल सिक्स लेटर्स होते हैं। पहली जगह पे एम को बैठना है, ये फिक्स्ड है। लास्ट जगह पे एन को नहीं बैठना है, तो एम हट गया। लास्ट जगह पे ना एन नहीं बैठ सकता, देखो O N D A Y बचते हैं, उसमें लास्ट प्लेस पे अगर एन नहीं बैठ सकता तो उसके अलावा देखो कितने तरीके हुए, चार तरीके। तो लास्ट प्लेस को हम चार तरीकों से भर सकते हैं, ठीक है। Let us take an example कि हमने लास्ट प्लेस पे ओ को बिठा दिया है, पर अब तो एन आ सकता है ना, अब क्या दिक्कत है, अब सेकेंड लास्ट प्लेस पे तो एन आ सकता है, उनने बोला है लास्ट प्लेस पे ही एन नहीं आ सकता है, ठीक है। तो अगर हम बोले कि सेकेंड लास्ट प्लेस को भरने के there are total how many ways, तो there are again four ways. फिर इधर कितने जगह है, अभी एक और को बिठा दो तो थ्री वेज, फिर इधर एक और को बिठा दो टू वेज, फिर इधर एक और को बिठा देंगे तो फाइनली यहाँ पे एक वे ही बचेगा।
तो टोटल तरीके अगर हम निकालना चाहेंगे तो फोर फोर जा सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट टू जा, total ways would be 96 and the correct answer would be C. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। हम लोग को बोला गया है person has 8 friends, the number of ways in which he may invite one or more of them to dinner is. ठीक है, तो हम लोग को बोला गया हमारे पास 8 दोस्त है, हम लोग को एक या एक से ज्यादा दोस्तों को डिनर पे इनवाइट करना है। ठीक है, तो यहाँ पे कॉम्बिनेशन का फॉर्मूला होता है वो लग सकता है, दूसरा एक और तरीका है, तो पहले हम वो देख लेते हैं। हमारे पास 8 दोस्त है, कॉम्बिनेशन वाले तरीके से कर लेते हैं। 8 दोस्त है, हमको एक या एक से ज्यादा दोस्तों को बुलाना है। ठीक है, तो मैं 8 में से एक दोस्त को बुला सकता हूँ, 8 में से 2 दोस्त को बुला सकता हूँ, 8 में से 3 दोस्त को सिलेक्ट करके बुला सकता हूँ, ऐसे करते करते 8 में से 8 दोस्तों को भी बुला सकता हूँ। तो टोटल वेज कितने हुए देखो, 8 में से एक दोस्त को बुलाने के एट सी वन, क्योंकि मुझे सिर्फ सिलेक्ट करना है। अब हम permutation की तरफ आ गए हैं, सॉरी कॉम्बिनेशन की तरफ आ गए हैं, तो एट सी वन तरीकों से मैं एक बच्चे को बुला सकता हूँ। सिमिलरली अगर मुझे 2 फ्रेंड्स को बुलाना है तो टोटल वेज कितने होंगे, एट सी टू, तीन फ्रेंड्स को बुलाना है तो eight C three and so on. हमें पता है कॉम्बिनेशन का एक फॉर्मूला होता है N C zero N C one से लेके एन सी एन, इन सब का सम 2 की पावर एन होता है। हमको तो ये चाहिए एट सी वन से एट सी एन, तो इस चीज को आप उस साइड भेज दो, राइट हैंड साइड, तो एन सी वन से लेके एन सी एन इसका सम होता है 2 की पावर एन माइनस वन। ये दोनों फॉर्मूलाज आपको मॉड्यूल में दी हुई है। ठीक है, तो 2 की power n minus one is the answer. ठीक है, अब अगर मैं आप लोग को बोलता हूं मेरे पास 8 दोस्त है, जैसे ये चीज करनी है ना हमको एट सी वन से लेके एट सी एट इन सबका सम कैलकुलेट करना है, तो करेक्ट आंसर क्या होगा फिर 2 की पावर एट माइनस वन, 2 की पावर एट टू फिफ्टी सिक्स होता है, उसमें से 1 को माइनस करेंगे 255 आपके टोटल वेज हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं, हम लोग को बोला गया है out of 7 gents 4 ladies and 4 ladies a committee of 5 is to be formed. हम लोग को 5 लोगों की कमेटी बनानी है। क्वेश्चन आगे बढ़ने से पहले हम टोटल वेज निकाल लेते हैं। ठीक है, तो टोटल वेज निकाल लेते हैं। हमको बोला है 7 जेंट्स है और 4 लेडीज है, तो टोटल पीपल आर 11। 11 में से आपको कमिटी जो है वो कितने पीपल की सिलेक्ट करके बनानी है, 5। तो 11 में से 5 लोगों की कमेटी बनानी है तो इलेवन सी फाइव वेज होंगे। ठीक है, उसके बाद हम लोगों को बोला गया है the number of committees such that each committee includes at least 1 lady. कभी भी एटलीस्ट 1 के क्वेश्चन आएंगे तो एक मंत्र याद रखेंगे। जैसे ही आपको दिखेगा ना एटलीस्ट 1, तो आपको क्या करना है, टोटल माइनस नन। तो टोटल वेज थे इलेवन सी फाइव, हमको बोला है एटलीस्ट वन लेडी, तो उसमें से नो लेडी वाले केस माइनस कर देंगे। उसमें से क्या करेंगे, नो लेडी वाले केस माइनस कर देंगे। तो हमेशा एटलीस्ट वन का क्वेश्चन आए तो आपको क्या करना है, टोटल माइनस नन करना है। आपका कैलकुलेशन बहुत इजी हो जाएगा, ठीक है। तो टोटल में से नो लेडी वाले केस माइनस कर देंगे। कितनी तरीके हैं कि लेडी है ही नहीं, तो देखो अगर लेडीज कितनी है चार, उसके अलावा कितने लोग हैं सात, तो सारे के सारे जेंट्स होने चाहिए। तो सेवन सी फाइव, हमको पांच लोगों की टीम बनानी है जिसमें से सात जेंट्स में से आप पांच जेंट्स सिलेक्ट कर लेंगे। क्यों पांच जेंट्स सिलेक्ट किए? क्योंकि एक भी लेडी नहीं होनी चाहिए। तो जब भी एटलीस्ट वन टाइप के क्वेश्चन आएंगे तो आपको क्या करना है, total minus none. Total ways eleven C five है, उसमें से नन वाले वेज माइनस कर देंगे, सेवन सी फाइव इसको सॉल्व करेंगे, you would get the answer as four hundred and forty one. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। ज्योमेट्री रिलेटेड कॉम्बिनेशंस कभी भी आएंगे तो मैं आप लोगों को कुछ फॉर्मूलाज बता देता हूं। सबसे पहले कभी भी आप लोग को बोला जाए डायगोनल्स कैलकुलेट करके बताओ, तो डायगोनल्स की फॉर्मूला होती है n into n minus three upon two. आप लोगों को बोला जाए कभी भी कि आप लोग मुझे नंबर ऑफ लाइंस कैलकुलेट करके बताओ n पॉइंट्स में से, तो उसके तरीके होते हैं N C two. Note down कर देना ये सारी चीजें। अगर नंबर ऑफ लाइंस कैलकुलेट करूं करने को बोलता हूं, आपको बोला है एन पॉइंट्स है, उसमें से एम पॉइंट्स कोलिनियर है, तो उसके तरीके होते हैं N C two minus M C two plus one. ऐसा करते हैं, इसको हम बाजू में अच्छे से लिख लेते हैं, ठीक है, इसको हम बाजू में इधर अच्छे से लिख लेंगे, ठीक है, ओके। सो डायगोनल्स के वेज जो होते हैं हमेशा n into n minus three upon two होते हैं। अगर आपको कभी भी बोला जाए नंबर ऑफ लाइंस निकाल के बताओ n पॉइंट्स में से, तो तरीके होंगे एन सी टू। आपको कभी भी बोला जाए n पॉइंट्स में से कुछ पॉइंट्स कोलिनियर है, कोलिनियर मतलब सेम लाइन पे है, तो उसके लिए आप ये फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं। अगर मैं आप लोग को बोलूं नंबर ऑफ ट्राइंगल्स कैलकुलेट करके बताओ n पॉइंट्स में से, ट्राइंगल्स को बनाने के लिए तीन पॉइंट की जरूरत होती है, इसलिए एन सी थ्री लिखेंगे। अगर मैं आपको बोलता हूं एन पॉइंट्स तो है, उसमें से एम कोलिनियर है, और फिर मैं आप लोग को बोलता हूं नंबर ऑफ ट्राइंगल्स बना के बताओ, तो आप लोग ये वाली फॉर्मूला अप्लाई कर देना, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब ये फॉर्मूला लिख लो, एक बारी पॉज करके लिख लेंगे, फिर हम आगे बढ़ते हैं।
यहाँ पे ये जो तीनों क्वेश्चन है वो तीनों क्वेश्चन अभी मैंने आपको जो फॉर्मूला बताई है उससे हो जाएंगे, ठीक है। तो इससे कैसे करते हैं वो देख लेते हैं। हमको यहाँ पे बोला जाएगा number of diagonals in a decagon. जो डेकागन होता है मतलब उसके अंदर दस साइड्स है। आपको नंबर ऑफ डायगोनल्स निकालनी है। अभी मैंने आप लोग को नंबर ऑफ डायगोनल्स का फॉर्मूला बताया है, that is n into n minus three upon two, जो कि आप देख पा रहे हैं आपको हिंट में भी दिया है, पर आपको हिंट एग्जाम में नहीं मिलेगी, आपको भी पता है, राइट। तो n की जगह पे आप टेन लिख लेंगे, इधर ten minus three that is seven upon two लिख लेंगे, टू फाइव जा, तो टोटल वेज हो जाएंगे हमारे यहाँ पे थर्टी फाइव। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, हमको बोला गया there are twelve points in a plane of which five are collinear, तो नंबर ऑफ ट्राइंगल्स। तो देखो मैंने अभी आपको बताया कि अगर n पॉइंट्स है उसमें से m पॉइंट्स कोलिनियर है तो नंबर ऑफ ट्राइंगल्स का फॉर्मूला होता है n C three minus M C three. तो हम लिखेंगे n C three minus M C three. अब देखो एन सी थ्री लिख लेंगे, ट्वेल्व सी थ्री लिखेंगे यहाँ पे, और एम सी थ्री लिखेंगे five C three. Twelve total points है, पांच पॉइंट्स कोलिनियर है। आप अगर twelve C three minus five C three को सॉल्व करेंगे तो you would get the answer as दो सौ दस। तो यहाँ पे आंसर दो सौ दस आएगा, इधर से आंसर थर्टी फाइव आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं, हमको बोला गया the number of straight lines obtained by joining sixteen points on a plane, no three of them being on a same line. मतलब आपको बोला गया सोलह पॉइंट्स है, कोई भी कोलिनियर नहीं है, ठीक है। तो सोलह पॉइंट में से आप कितनी लाइन बना सकते हो, सिक्सटीन सी टू। आप सिक्सटीन सी टू को सॉल्व करेंगे तो you would get the answer as one hundred and twenty ways, ठीक है। तो यहाँ पे देखो number of lines n points अगर आपको गिवन है तो N C two is the ways जहां से आप सॉल्व कर सकते हैं, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, अगर आपको नंबर ऑफ पैरेललोग्राम्स फाइंड करने को बोल दिया जाए, उसकी भी मैं आपको फॉर्मूला दे देता हूँ। This is known as parallelogram. Parallelogram लिखने के तरीका होता है ये, ठीक है। नंबर ऑफ पैरेललोग्राम्स कैलकुलेट करने को बोले तो आप लिखना M C two into N C two, where M is set of parallel lines और N is set of parallel lines, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग को बोला गया है कि हमको नंबर ऑफ पैरेललोग्राम्स निकालने हैं। फोर पैरेलल लाइंस में से एक एक फोर लाइंस का सेट है और एक थ्री लाइंस का सेट है, उसमें से आपको पैरेललोग्राम निकालने हैं। तो नंबर ऑफ पैरेललोग्राम अगर आपको कैलकुलेट करने हो तो आप जो मैंने आपको फॉर्मूला दिया उससे आप कैलकुलेट कर सकते हैं, that is four C two into three C two. अगर आप सॉल्व करेंगे आंसर एटीन आ जाएगा, आप उस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट ग्रुप डिस्ट्रीब्यूशन के क्वेश्चंस आते हैं, तो ऐसे क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना होता है मैं आपको बता देता हूं, इधर ही कर देते हैं। दो टाइप के क्वेश्चन होते हैं, जब ऑब्जेक्ट्स डिस्टिंक्ट हो, जब ऑब्जेक्ट्स नॉन डिस्टिंक्ट हो।
सिक्सटीन क्वेश्चन आपका डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट्स का है, नॉन डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट्स का आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन है। डिस्टिंक्ट क्वेश्चन मतलब डिस्टिंक्ट मतलब सबको डिस्टिंग्विश किया जा सकता है, डिस्टिंग्विश किया जा सकता है। जैसे दो लोग हैं तो दो लोग कंप्लीटली डिफरेंट होते हैं, उनको आप डिस्टिंग्विश कर सकते हो, ये अलग है ये अलग है। तो वैसे ही हम लोग को बोला गया है बारह स्टूडेंट्स हैं, उनको तीन ग्रुप में डिवाइड करना है। तो देखो बारह स्टूडेंट्स को अगर आप तीन ग्रुप में डिवाइड करोगे तो हर ग्रुप में कितने लोग जाएंगे, चार चार और चार। ठीक है, अब मुझे एक बात बताओ, let us take an example, class के बाहर बारह लोग खड़े हैं, अभी मेरे को तीन तीन का ग्रुप बना के अंदर भेजना है। तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, बारह में से चार लोगों को बोलूंगा आओ, और उसका एक ग्रुप बनाऊंगा। बारह में से चार लोगों का ग्रुप बनाने के तरीके कितने होते हैं, ट्वेल्व सी फोर। आपने बारह में से चार लोगों को सिलेक्ट करके अंदर बुला दिया, ठीक है। अब बाहर कितने लोग खड़े हैं बताओ, बाहर जो लोग हैं अब वो आठ लोग खड़े हैं। अब आठ में से चार लोगों को सिलेक्ट करने के एट सी फोर तरीके होते हैं। आठ में से चार लोगों को अंदर बुला दिया, अब बाहर कितने लोग बचेंगे बताओ, चार। उनमें से चार लोगों को अंदर बुलाने के फोर सी फोर तरीके हैं। अब जब भी डिस्टिंक्ट वाला आएगा ना, जब सब अलग होते हैं तो कितने तरीकों से क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं वो देख लेते हैं। यहाँ पे कितने ग्रुप्स हैं, एक दो तीन। तो आप लोग क्या करना है, थ्री फैक्टोरियल से डिवाइड कर देना, ठीक है। जब डिस्टिंक्ट लोग होंगे तो उतने के फैक्टोरियल से डिवाइड कर लेंगे, नॉन डिस्टिंक्ट में फैक्टोरियल से डिवाइड करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे इसको सॉल्व करेंगे, you would get the answer as five seven seven five. मैं दोनों का एक एक और एग्जांपल ले लूंगा जिससे आप लोगों को अच्छे से समझ आ जाए। पहले हम नॉन डिस्टिंक्ट का एक और क्वेश्चन कर लेते हैं। हमको बोला गया पंद्रह मैंगो है, तीन बच्चों में डिवाइड करने हैं। अब ऐसा मानेंगे कि मैंगो सारे सेम दिखते हैं, ठीक है। Mangoes are non distinct objects, पंद्रह के पंद्रह मैंगो जो है वो हमारे सेम दिखते हैं। तो देर आर फिफ्टीन मैंगोज, तीन स्टूडेंट्स के अंदर डिवाइड करना है, तो कितने में डिवाइड करोगे, देखो पांच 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 का ग्रुप बनाओगे। अगेन सेम फॉर्मूला अप्लाई करो, बाहर पंद्रह लोग हैं, उसमें से पांच लोगों को सिलेक्ट करने के फिफ्टीन सी फाइव तरीके। अब बाहर दस लोग बचे, उसमें से पांच लोगों को सिलेक्ट करने के टेन सी फाइव तरीके। अब बाहर पांच लोग बचे हैं, उनमें से पांच लोग सिलेक्ट करने के फाइव सी फाइव तरीके। इधर फैक्टोरियल से डिवाइड नहीं करना है क्योंकि वो नॉन डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट्स हैं, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे, you would get the answer as B, fifteen factorial divide by five factorial का क्यूब। हाँ मैं फैक्टोरियल ऐसे लिख रहा हूँ, ठीक है। फैक्टोरियल को दोनों तरीकों से लिखा जा सकता है, ऐसे भी लिखा जा सकता है, ऐसे भी लिखा जा सकता है। एक और क्वेश्चन कर लेते हैं। मान लो हमारे पास बारह मैन है और बारह एप्पल्स हैं, उनको तीन तीन के ग्रुप में डिवाइड करना है। मैन डिस्टिंक्ट होते हैं तो तीन ग्रुप में डिवाइड करोगे तो बारह लोगों को चार चार के तीन ग्रुप में डिवाइड करोगे, एप्पल लोगों को भी चार चार के तीन ग्रुप में डिवाइड करोगे।
बाहर बारह लोग खड़े होंगे, उसमें से चार लोगों का एक ग्रुप बनाएंगे ट्वेल्व सी फोर तरीकों से। अब बाहर आठ लोग खड़े हैं, उसमें से चार लोगों का एक ग्रुप बनाओगे एट सी फोर तरीकों से। अब चार लोगों को सिलेक्ट कर लिया है, अब बाहर कितने लोग खड़े हैं, चार, उसमें से चार लोगों को सिलेक्ट करेंगे। तीन ग्रुप बनाए हैं इसलिए डिवाइड बाय थ्री फैक्टोरियल। चार ग्रुप बनाए हो तो चार फैक्टोरियल से डिवाइड करना, ऐसा ही कर लेते हैं। एप्पल के लिए हम क्या कर लेते हैं, चार ग्रुप ले लेते हैं। ओ इसमें तो डिवाइड होगा ही नहीं, क्यों डिवाइड नहीं होगा आप लोगों को भी पता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि बोलो ये एक नॉन डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट है, तो तीन तीन के चार ग्रुप बनेंगे ना, तो आप बोलोगे ट्वेल्व सी थ्री, फिर नाइन सी थ्री, फिर सिक्स सी थ्री, फिर थ्री सी थ्री। अब ये एक डिस्टिंक्ट नहीं, एक नॉन डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट है, तो डिवाइड नहीं करना है फैक्टोरियल से, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन को इस तरीके से सॉल्व किया जा सकता है। मैंने आपको एक एक एग्जांपल दोनों का बता दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। There is a committee of three ladies, ठीक है, there is a committee of three ladies four gents to be formed out of eight ladies seven gents. तो टोटल वेज पहले निकाल लेते हैं, फिर क्वेश्चन आगे बढ़ेंगे। टोटल वेज कितने हैं देखो, हमको क्वेश्चन में बोला गया आठ लेडीज है, आठ लेडीज में कितनी लेडीज सिलेक्ट करनी है, आठ में से तीन, तो एट सी थ्री। अब सात जेंट्स में से कितने जेंट्स को सिलेक्ट करना है, सेवन सी फोर। अब क्या हुआ है, हमको बोला गया है मिस एक्स का मिस्टर वाई से झगड़ा हो गया और बोला गया है कि मिस एक्स मिस्टर वाई के साथ नहीं बैठना चाहती है, चाहे कुछ भी हो जाए मैं उसका चेहरा नहीं देखना चाहती, ऐसा बोला गया। तो मिस एक्स को मिस्टर वाई के साथ नहीं बिठाना है। मैंने आपको अभी सिखाया लेक्चर के स्टार्टिंग में, कभी भी किन्हीं लोगों को साथ में नहीं बिठाना है तो हम सबसे पहले उनको साथ में बिठा लेंगे। तो हम ऐसा अज्यूम कर लेते हैं कि उनको टोटल साथ में बिठा लेंगे, ठीक है, साथ में बिठाएंगे और टोटल में से माइनस कर देंगे। ऐसा मानते हैं कि मैंने जो टीम बनाई उसमें मिस एक्स और मिस वाई को पहले ही सिलेक्ट कर दिया है, ये फिक्स कर दिया। अब देखो मुझे तीन लेडीज सिलेक्ट करनी थी, उसमें से मिस एक्स को तो मैंने पहले ही सिलेक्ट करके यहाँ बिठा दिया है। कितनी लेडीज थी हमारे पास, आठ, उसमें से एक ऑलरेडी सिलेक्ट हो चुकी है, बची कितनी लेडीज, सात। सात लेडीज में से अब मुझे कितनी लेडीज सिलेक्ट करनी है, तीन, नहीं एक तो सिलेक्ट कर चुका हूं राइट, तो दो, तो सेवन सी टू। अब नेक्स्ट क्या लिखने वाला हूं आप गेस मार चुके होंगे, दैट इज सेवन जेंट्स है, उसमें से एक को तो मैं ऑलरेडी सिलेक्ट कर चुका हूं, तो बचे कितने, छह, इधर छह बचे, इधर कितने बचे, सात। अब छह में से कितने सिलेक्ट करने हैं, चार, नहीं तीन सिलेक्ट करने हैं, तो छह में से तीन सिलेक्ट करने को सिक्स सी थ्री। अब आपका जो फाइनल आंसर होगा वो निकालना है, तो फाइनल आंसर निकालेंगे टोटल वेज में से सेवन सी टू और सिक्स सी थ्री को माइनस करके। तो टोटल वेज में से seven C two six C three minus करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे तो इसको सॉल्व करने के बाद जो आपका आंसर आ जाएगा दैट इज 1540। एक बार चेक कर लेना, मैंने यहाँ पे डी तो लिखा है, अगर ये गलत है तो ए भी हो सकता है, ठीक है, नहीं डी ही है, मैंने डी ही लिखा था। इसको सॉल्व करने के लिए, सॉल्व करने के बाद आप आंसर निकालेंगे तो 1540 आ जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Supreme Court has given, good question है, Supreme Court has given six to three decision upholding a lower court. पहली बार तो मैंने पढ़ा था, मुझे भी स्टेटमेंट नहीं समझ आया था, तो टेंशन नहीं लेंगे। The number of ways it can give majority decision reversing the lower court. पहली बार पढ़ के नहीं समझ आया, दूसरी बार पढ़ो, आराम से पढ़ेंगे तो समझ आ जाएगा। पहली बार हम ये सोचते हैं कि मैथ्स में कहाँ लोअर कोर्ट अपर कोर्ट आ गया है, ठीक है, तो ऐसा नहीं है। दूसरी बार पढ़ते ही मुझे समझ आया कि क्या बोला गया है। समझो मैं आपको आपकी भाषा में समझाता हूँ। हम लोग को देखो क्या बोला गया है, let us take an example कि हमारे पास दो लोग थे, ए और बी। सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया, ए के ऊपर सिक्स लोगों ने येस बोला, थ्री ने लोग बी के ऊपर थ्री लोगों ने येस बोला। तो क्लियरली दिख रहा है कि ए विन, ए जीत चुका है, ऐसा समझिए। सिक्स टू थ्री डिसीजन दिया है, छह लोगों ने ए का सहायता में बोला है और तीन लोगों ने बी की सहायता में बोला है, ऐसा है। हमको बोला गया है कि the number of ways it can give a majority decision reversing the lower court, मतलब अगर हमें बी को जितवाना है, विन करवाना है, तो कितने तरीकों से हम बी को जिता सकते हैं। आप गौर करेंगे बी कब जीतेगा, सोचो जब उसको मेजॉरिटी वोट्स मिलेंगे। यहाँ पे टोटल वोट्स कितने हैं, टोटल वोट्स कितने हैं भाई, सही समझे हैं आप, टोटल वोट्स नाइन है, ठीक है। टोटल लोग जो है वोट करने वाले वो नौ लोग हैं। अब बी कब कब जीत सकता है, जब बी को मेजॉरिटी वोट्स मिलेंगे। मेजॉरिटी वोट्स मतलब या फाइव वोट्स या सिक्स वोट्स या सेवन वोट्स या एट वोट्स या नाइन वोट्स। अगर नौ में से पांच लोगों ने बी की सहायता में बोला है तो बी जीत जाएगा। हमको डिसीजन को रिवर्स करना है, अगर पहले ए जीत रहा था तो अब हमें बी को जिताना है, ठीक है। तो मेजॉरिटी वोट्स बी के पास जाएंगे तो टोटल कितने तरीके होंगे वो अब आपको कैलकुलेट करके बताना है। कैसे बताएंगे, देखो नौ लोग हैं, उसमें से पांच लोगों ने अगर बी को वोट किया तो टोटल तरीके हुए नाइन सी फाइव। नौ में से अगर छह लोगों ने बी को वोट किया तो नाइन सी सिक्स, सात को वोट किया तो नाइन सी सेवन, आठ को वोट किया तो नाइन सी एट, नौ को वोट किया तो नाइन सी नाइन, ठीक है। तो टोटल वेज हमारे पॉसिबल कितने हैं, देखो टोटल वेज हमारे nine C five plus nine C six plus nine C seven plus nine C eight plus nine C nine होंगे। इन सबको आप कैलकुलेट करके सॉल्व करेंगे तो you would get the correct answer as A two hundred and fifty six, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, हम लोग को बोला गया है five bulbs of which three are defective. तो हमारे पास टोटल फाइव बल्ब्स हैं, उसमें से तीन डिफेक्टिव बल्ब्स हैं और दो गुड बल्ब्स हैं। ठीक है, हम लोग को बोला गया है, हम लोगों ने ना दो बल्ब को ट्राई किया है एक डार्क रूम में, और रूम को लाइट होना है, मतलब रूम में लाइट जलनी चाहिए। तो लाइट बताओ कब कब जलेगी? जब हम लोग दोनों गुड अप्लाई कर लें तो रूम लाइट अप हो जाएगा, या नहीं तो क्या हो सकता है, मैंने एक पोर्ट पे बल्ब वन बल्ब टू, हमारे पास दो पोर्ट्स हैं, वहां पे बल्ब वन और बल्ब टू को लगाना है। तो हम लोग को बोला गया है कि कितने तरीकों से मैं रूम लाइट कर सकता हूं। मैंने दोनों अच्छे बल्ब लगाए तो रूम तो लाइट होना ही है। अगर मैं एक अच्छा और एक डिफेक्टिव बल्ब लगाता हूं तो भी तो रूम लाइट अप हो जाएगा। दो बल्ब है हमारे पास जो अच्छे हैं, दो में से अब इसके तरीके निकालने और इसके तरीके निकालने, दो में से दो अच्छे सिलेक्ट करने के कितने वेज हुए बताओ, टू सी टू। ठीक है, अब हमें एक अच्छा सिलेक्ट करना है, एक डिफेक्टिव सिलेक्ट करना है। हमारे पास टोटल डिफेक्टिव कितने हैं, तीन, उसमें से एक डिफेक्टिव सिलेक्ट करने के कितने तरीके हुए, थ्री सी वन। हमारे पास टोटल अच्छे कितने हैं, दो है, उसमें से एक अच्छा सिलेक्ट करने के कितने वेज हुए, टू सी वन। हम इन लोगों को मल्टीप्लाई करके इसमें ऐड करेंगे तो you would get the answer as seven. Two C two one होता है, one plus two into three ऐसा, तो टोटल सेवन वेज हो जाएंगे जिस तरीके से रूम लाइट अप हो जाएगा। तो total answer is seven. Next question में लोग बहुत बार गलती कर लेते हैं, ध्यान देंगे, दोनों क्वेश्चंस अच्छे सवाल हैं, एक्चुअली देखा जाए तो सारे ही अच्छे तभी तो यहाँ पे आए हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर थ्री पे आ जाते हैं। हमको बोला गया है there are four vowels and हम लोग को नहीं, हम लोग को बोला गया था number of different words that can be formed of twelve consonants and five vowels. हमको क्या है, ट्वेल्व कॉन्सोनेंट्स दिए हैं, फाइव वॉवल्स दिए हैं, उसमें से कितने लोगों को सिलेक्ट करना है, चार कॉन्सोनेंट्स और तीन वॉवल्स को सिलेक्ट करना है। तो सिलेक्ट करने के तरीके तो आपको पता है, टोटल वेज होंगे बारह में से चार लोगों को सिलेक्ट करने के ट्वेल्व सी फोर, परफेक्ट। पांच में से तीन वॉवल को सिलेक्ट करने के आपको आंसर आता है, आपने मन में बोल भी दिया, that is five C three, है कि नहीं, करेक्ट, बहुत बढ़िया। यहां के बाद अब हम लोग को बोला गया है हमको शब्द बनाने, हमको सिर्फ सिलेक्शन नहीं, हमको वर्ड्स भी बनाने। देखो आपने टोटल कितने वर्ड्स, कितने लेटर सिलेक्ट किए, कितने लेटर सिलेक्ट किए, सात लेटर सिलेक्ट किए हैं जिसमें से चार कॉन्सोनेंट्स है और तीन वॉवल्स है। सात लेटर को सिलेक्ट करके अरेंज करने के कितने तरीके होते हैं आपको पता है? सेवन फैक्टोरियल तरीके होते हैं। इनको सॉल्व करेंगे फोर नाइन फाइव जीरो आएगा, इंटू सेवन फैक्टोरियल करेंगे, you would get the answer as C. हम जल्दी जल्दी ये ऑप्शन को टिक करके आ जाते हैं, हम लोग को दिखता है बारह में से चार, हम क्वेश्चन ऊपर से ही पढ़ लेते हैं ना, बारह में से चार, पांच में से तीन सिलेक्ट करके आंसर लिख देंगे, twelve C four five C three हो गया, और यहीं पे आप अपने मार्क्स गवा देंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमको बोला गया है एट गेस्ट है हमारे पास, have to be seated on four on each side of a long rectangular table. Good question है, ध्यान देंगे। हमको बोला गया है हमारे पास एक लॉन्ग रेक्टेंगुलर टेबल है, चार लोगों को इधर बैठना है, चार लोगों को इधर बैठना है। हमको बोला गया है दो पर्टिकुलर गेस्ट, अब देखो दो गेस्ट फिक्स है कि जो दो गेस्ट है वो यहीं बैठना चाहते हैं, मतलब गेस्ट वन और गेस्ट टू जो है वो हमारे लेफ्ट हैंड साइड पे ही बैठना चाहते हैं, लेफ्ट हैंड साइड पे, बस ये फिक्स है। तो गेस्ट वन और गेस्ट टू इस साइड बैठना चाहते हैं। फिर तीन पर्टिकुलर गेस्ट लोगों को सामने वाले साइड बैठना है, मतलब गेस्ट थ्री इधर आना चाहता है, गेस्ट फोर इधर आना चाहता है, गेस्ट फाइव इधर आना चाहता है। हमारे पास इन लोगों को तो बिठा दिया हमने, बोला तुम लोग को तो इसी साइड बैठना है। अब हमारे पास बाहर कितने गेस्ट बचे, देखो guest six, guest seven, guest eight, total तीन गेस्ट है। अब मैं क्या करता हूं, तीन में से एक गेस्ट को सिलेक्ट करके यहाँ फोर्थ पोजीशन पे बिठा देता हूं, क्योंकि यहाँ पे चार जगह है, तीन जगह पे तो लोग ऑलरेडी बैठ चुके हैं। एक तीन गेस्ट में से एक गेस्ट को सिलेक्ट करके हम यहाँ बिठाएंगे, तो एक गेस्ट को सिलेक्ट करके यहाँ बिठाने के थ्री सी वन वेज होते हैं, मतलब थ्री वेज आया। ठीक है, मैंने क्या किया, गेस्ट सिक्स को उठाया मान लो और यहाँ बिठा दिया। तो ये सेवन और एट गेस्ट जो है वो समझदार लोग हैं कि अब इस साइड जगह खाली है ही नहीं, तो गेस्ट सेवन इधर आ जाएगा और गेस्ट एट इधर आ जाएगा। तो अभी तक हमने कितने वेज निकाले, देखो सिर्फ तीन वेज निकाले। उसके बाद अब आप लोग बोलोगे सर ये गेस्ट वन टू सेवन एट, ये चार गेस्ट आपस में भी तो अरेंज कर सकते हैं। कितने तरीकों से अरेंज कर सकते हैं? सही गेस मारा है, चार लोग चार जगहों पे कितने तरीकों से बैठ सकते हैं? फोर फैक्टोरियल तरीकों से बैठ सकते हैं। सिमिलरली राइट हैंड साइड पे चार लोग चार जगह पे कितने तरीकों से बैठ सकते हैं? अगेन फोर फैक्टोरियल तरीकों से बैठ सकते हैं। फोर फैक्टोरियल ट्वेंटी फोर होता है, फोर फैक्टोरियल ट्वेंटी फोर होता है, थ्री इधर से आया इंटू थ्री करेंगे, सॉल्व करेंगे, you would get the answer as one seven two eight and correct answer is B. ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो हमको क्या बोला, क्वेश्चन पेपर कंटेन सिक्स क्वेश्चंस, तो छह क्वेश्चन है, एक दो तीन चार पाँच छह, ईच हैविंग एन अल्टरनेटिव, मतलब हर एक क्वेश्चन के पास दो ऑप्शंस हैं। हमको बोला गया the number of ways an examine can answer one or more questions is, examine को, एग्जामिनर को एक या एक से ज्यादा क्वेश्चन को आंसर करना है तो कितने तरीकों से कर सकता है, ये आपको बताना है। ठीक है, तो ध्यान देंगे, जो पहला क्वेश्चन है उसके पास कितने ऑप्शंस हैं, आप बोलेंगे दो ऑप्शन है, जो का जो कि हमारा गलत है। दो ऑप्शन नहीं, तीन ऑप्शन है। ठीक है, दो ऑप्शन नहीं, तीन ऑप्शन। कैसे? आप ऑप्शन ए टिक कर सकते हो, आप ऑप्शन बी टिक कर सकते हो, या थर्ड है कि आप छोड़ के आ जाओ, क्योंकि हमको बोला है the number of ways the examiner can examinee can answer, can answer लिखा है, मतलब उसके पास ऑप्शन है कि वो क्वेश्चन छोड़ भी सकता है। तो टोटल वेज पहले क्वेश्चन को सॉल्व करने के तीन है, दूसरे को भी तीन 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 तीन। ठीक है, तो हमारे पास टोटल थ्री ऑप्शन है। अगर आप देखेंगे तीन ऑप्शंस क्या है, option A, option B, option C is leave. ठीक है, तीन ऑप्शन है, छोड़ने का भी ऑप्शन है। तो टोटल तरीके कितने आए, 729। उसमें से एक माइनस करना पड़ेगा। माइनस क्यों किया, हमको बोला है एक या एक से ज्यादा क्वेश्चन तो अटेम्प्ट करने ही है। अब एक वे ऐसा होगा जब उसने बोला मैं सारे ही छोड़ देता हूं, मैंने क्वेश्चन वन को भी छोड़ दिया, क्वेश्चन टू को भी, ऐसे करते करते क्वेश्चन सिक्स तक हमने सबको ही छोड़ दिया अगर, तो वो एक तरीका ऐसा है जिसमें हमने कोई भी क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं किया है, तो करेक्ट आंसर क्या होगा, 728 होगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, हमको बोला गया है a candidate is required to answer six out of twelve questions। छह क्वेश्चंस हम लोगों को अटेम्प्ट करने हैं out of twelve questions which are divided into two groups containing six question in each group। ठीक है, तो ध्यान देंगे, हमारे पास क्वेश्चन नंबर नाइन है, हमको बोला गया हमारे पास बारह क्वेश्चंस हैं, उसमें से हमने दो ग्रुप में डिवाइड किया है। हमारे पास ग्रुप वन है, ग्रुप टू है, यहाँ पे भी छह क्वेश्चन है, यहाँ पे भी छह क्वेश्चन है। हमको बोला गया है he is not permitted to attempt not more than four questions from any group, number of choices are. तो उसको ज्यादा से ज्यादा चार ही क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं हर एक ग्रुप में से। तो कैसे करेंगे, मैं आपको इधर क्वेश्चन नंबर नाइन जो है वो यहाँ पे सॉल्व करके दिखा देता हूँ। मेरे पास ग्रुप वन में छह क्वेश्चंस है, मेरे पास ग्रुप टू में छह क्वेश्चंस है, मुझे टोटल छह क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। मेरे को मिनिमम चार क्वेश्चंस हर ग्रुप में से अटेम्प्ट करने हैं। मैंने सोचा मैं इधर से चार क्वेश्चन करता हूँ, ठीक है, और मैं इधर से दो क्वेश्चन करता हूँ, या मैं क्या कर सकता हूँ, मैं इधर से पांच क्वेश्चन कर सकता हूँ, या इधर से मैं एक क्वेश्चन कर सकता हूँ। नहीं, चार से ज्यादा तो ले ही नहीं सकते हम।
देखो हम लोग को बोला गया है there are two groups, six questions each, तो इधर छह क्वेश्चन है, इधर छह क्वेश्चन है। हम चार से ज्यादा नहीं ले सकते हर एक ग्रुप में से। मान लो इधर से चार क्वेश्चन लिए तो इधर से कितने लेने पड़ेंगे, दो। मान लो इधर से तीन लिए तो इधर से कितने लेने पड़ेंगे, तीन। मान लो इधर से दो लिए तो इधर से कितने लेने पड़ेंगे, चार। दैट्स इट, इतना ही ऑप्शन है हमारे पास। दिस इज ऑप्शन वन कि मैं चार क्वेश्चन ग्रुप वन से सिलेक्ट करूं, दो क्वेश्चन ग्रुप टू से सिलेक्ट करूं। This is option two, this is option three. इन सबका प्लस करेंगे। पहले हम ऑप्शन वन को सिलेक्ट करते हैं। ऑप्शन वन के कितने तरीके हैं, छह में से चार क्वेश्चन को सिलेक्ट करने के कितने तरीके, सिक्स सी फोर। छह में से दो क्वेश्चन को सिलेक्ट करने के कितने तरीके, सिक्स सी टू। इधर छह में से तीन, इधर छह में से तीन, इधर छह में से दो, इधर छह में से। ये सारे सॉल्व करने के बाद इन सबको प्लस करेंगे तो you would get the answer as साढ़े आठ सौ वेज। ठीक है, तो हमको बोला गया है कि हमारे पास बारह क्वेश्चन है, दो ग्रुप में डिवाइड किया है, सिक्स पर ग्रुप। हमको बोला गया है मिनिमम मैक्सिमम चार क्वेश्चन सिलेक्ट करने हर एक ग्रुप में से। तो इधर से चार किए, तीन किए, दो किए, एक नहीं कर सकता क्योंकि अगर इधर से एक करूंगा तो इससे पांच करने पड़ेंगे, तो वो नहीं चलेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन एक बहुत ही अच्छा सवाल है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है वो देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो हमको क्या बोला है, Eight results of a matches are to be predicted. The number of different forecasts containing exactly six, six correct results. बहुत ही अच्छा सवाल है। देखेंगे हम लोग को बोला गया है आठ मैचेस का आपको प्रिडिक्शन करना है, रिजल्ट का। ठीक है, रिजल्ट प्रिडिक्शन करना है कि रिजल्ट उनका क्या आएगा। अब तीन रिजल्ट्स पॉसिबल है, विन, लूज, ड्रॉ। हम लोगों को है ना छह के करेक्ट रिजल्ट्स प्रिडिक्ट करने हैं। तो सबसे पहले हमारे पास match one, match two, match three, match four, match five, match six, match seven, match eight, यहाँ पे हमारे पास आठ मैचेस हैं। अब हम लोग को इन आठ में से पहले वो छह मैच सिलेक्ट करनी पड़ेगी जिसका हम रिजल्ट करेक्ट प्रिडिक्ट करने वाले हैं। तो पहले हम आठ में से छह मैच सिलेक्ट करेंगे। तो मैच को सिलेक्ट करने के कितने वेज होंगे, एट सी सिक्स वेज हमारे पास है। इसको सॉल्व करते हैं तो आएगा eight into seven upon two into one, तो टोटल वेज हमारे यहाँ पे ट्वेंटी एट हो जाएंगे। ठीक है, तो पहले तो मैंने क्या बोला कि ये जो आठ मैचेस है उसमें से आप छह मैच सिलेक्ट करो, सिलेक्ट करोगे जिसका आप करेक्ट रिजल्ट देने वाले हो। ठीक है, तो वो टोटल वेज हुए छह मैच सिलेक्ट करने के आठ ways. Let us take an example, मैं पहली छह मैच को ही करेक्ट प्रिडिक्ट करना चाहता हूं। मैं पहली छह मैच को ही करेक्ट प्रिडिक्ट करना चाहता हूं, ठीक है, पहली छह मैच को ही। तो अब देखो, मान लो पहली मैच का जो रिजल्ट है वो विन आया, तो मेरे को भी क्या बोलना है, विन। मैं लूज या ड्रॉ तो नहीं बोल सकता ना, क्योंकि मेरे को करेक्ट प्रिडिक्शन करना है। तो जो हुआ है मुझे वही प्रिडिक्ट करना है। तो मान लो पहली मैच का अंजाम विन था, तो मुझे भी क्या बोलना है कि मैच में विन ही होने वाला है। तो मुझे प्रिडिक्ट करने के कितने तरीके हैं, एक। मैं फिर से समझाऊंगा, हम लोग को बोला गया है कि आठ मैच है, उसमें से छह मैच को करेक्ट प्रिडिक्ट करना है। मैंने छह मैच सिलेक्ट किया जिनको मैं करेक्ट प्रिडिक्ट करने वाला हूं, ठीक है। फिर मैं क्या कर रहा हूं, ध्यान देंगे, पहली मैच है उसका अंजाम विन होने वाला है, तो मुझे क्या बोलना है, विन होने वाला है। मैं ड्रॉ या लूज बोल सकता हूं? बिल्कुल नहीं, क्योंकि विन होने वाला है और मुझे करेक्ट प्रिडिक्ट करना है, तो one. Let's take an example, match two draw होने वाली थी, तो मुझे क्या बोलना पड़ेगा बताओ, <coughs> ड्रॉ ही बोलना पड़ेगा, तो इसका भी वन। मतलब एक ही तरीका है ना जिससे मैं आंसर कर सकता हूं, तो मैं सारी मैच को एक ही तरीके से आंसर कर सकता हूं। जो मेरी सेवेंथ मैच है और जो मेरी एट्थ मैच है उनको कितने तरीके से आंसर कर सकते हैं वो देखते हैं। इसको हम पहले यहां से हटा लेते हैं या माइनस ही कर देते हैं, देखो ठीक है। तो अब मेरे पास दो मैच बची है, दैट इज मैच सेवन और मैच एट। तो मैच सेवन और मैच एट को प्रिडिक्ट करना है। अब मान लेते हैं मैच सेवन का आंसर आया विन, पर मुझे क्या सही प्रिडिक्ट करना है? नहीं, मुझे तो क्या करना है, गलत प्रिडिक्शन देना है। तो मुझे एक बात बताओ, मैच सेवन है अगर हमारे पास, उसका आंसर है विन मान लेते हैं, तो मुझे तो गलत प्रिडिक्ट करना है, तो मैं क्या बोल सकता हूँ, या तो ड्रॉ है या तो लूज है। तो गलत प्रिडिक्ट करने के दो वेज, मैच एट को भी गलत प्रिडिक्ट करने के दो वेज। तो प्रिडिक्शन वेज अगर हम निकालें तो प्रिडिक्शन करने के कितने तरीके आए हमारे पास, one into one into one into one into two into two, total four ways. तो फाइनल आंसर जो होगा हमारा वो क्या होने वाला है, गेस करो, 28 into four that is one one twelve ways, one one two ways. तो करेक्ट आंसर जो होगा हमारा दैट वुड बी सी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग को बोला गया है, ये हमारे आज के आखिरी दो क्वेश्चन रहेंगे, इसके बाद जो क्वेश्चन हैं इंपॉर्टेंट वाले हम वो नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहला हम क्वेश्चन करते हैं, that is twelfth, the number of different factors of the number 75,600। ठीक है, तो कभी भी आप लोग को फैक्टर्स निकालने को बोला जाए तो आप कैसे निकालेंगे वो मैं आपको आज समझा देता हूं। जो भी नंबर दिया है 75,600 दिया है, लेट्स टेक एन एग्जांपल, यहाँ पे लिखेंगे 75,600। ठीक है, उसके बाद ये 75,600 के आपको फैक्टर्स निकालने हैं, तो इसका आप क्या कर लो, प्राइम फैक्टराइजेशन कर लो। मैं प्राइम फैक्टराइजेशन थोड़ा स्पीड अप हो जाए तो उसके लिए मैं कैलकुलेटर निकाल लेता हूँ, ठीक है। तो 2 से डिवाइड करेंगे हम 75,600 को, तो 2 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 37,800। फिर अगेन हम 2 से डिवाइड करते हैं तो आएगा 18,900। फिर अगेन हम 2 से डिवाइड करेंगे 18,900 को डिवाइड बाय 2, तो you would get 9,450। फिर अगेन हम 2 से डिवाइड करेंगे, दैट वुड बी 4725। अब तो 2 से डिवाइड नहीं हो सकता, आपको पता है। अगर हम इसको 3 से डिवाइड करते हैं तो 3 से डिवाइड करते ही आंसर आएगा 1575। फिर से हम इसको 3 से डिवाइड करते हैं तो आंसर आएगा 525। 525 बचता है, उसको हम फिर से 3 से डिवाइड कर सकते हैं तो आंसर आएगा 175। फिर हम उसको 3 से डिवाइड कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते हैं। 175 को 5 से डिवाइड करेंगे 35 आएगा, 5 से डिवाइड करेंगे 7 आएगा, 7 से डिवाइड करेंगे 1 आएगा। कभी भी आप लोगों को फैक्टर्स निकालने को बोला जाए तो सबसे पहले हमें क्या करना है, प्राइम फैक्टराइजेशन करना है। प्राइम फैक्टराइजेशन करने के बाद हमें क्या करना है, पहले आप इस प्राइम फैक्टराइजेशन को अच्छे से लिख लो कि मैं क्या कर सकता हूँ, ये जो 75,600 है उसको मैं बोल सकता हूँ कि वो है 2 की पावर 4, 2 की पावर 4, 3 की पावर 3, 5 की पावर 2 और 7 की पावर 1। तो मैं बोल सकता हूँ कि ये 2 की पावर 4 है, 3 की पावर 3 है, 5 की पावर 2 है, 7 की पावर 1 है। अब क्या करना है, जो हमारी ये पावर्स हैं उसमें प्लस वन कर देंगे, तो हमारे 4 में प्लस वन करो देखो क्या आएगा 5, फिर 3 में प्लस वन करो देखो क्या आएगा 4, 2 में प्लस वन करो देखो क्या आएगा 3, 1 में प्लस वन करो देखो क्या आएगा 2। फिर से रिपीट करेंगे, कभी भी फैक्टर्स निकालने को बोला जाए तो हमारे पास जो नंबर गिवन है उसका सबसे पहले हमें प्राइम फैक्टराइजेशन कर लेना है। प्राइम फैक्टराइजेशन करके बाद हम लोग को सामने लिखना है उनके प्राइम फैक्टराइजेशन को अच्छे से पावर्स में। पावर्स में लिखने के बाद जो पावर है हमारी 4 3 2 1, वो सारी पावर्स में हम plus one plus one plus one कर देंगे और उनको मल्टीप्लाई कर देंगे। मल्टीप्लाई करने के बाद आंसर आएगा 120 फैक्टर्स। तो हम लोगों को कभी भी ऐसे क्वेश्चन आए तो हम लोग क्या करना है, सबसे पहले प्राइम फैक्टराइजेशन करना है, पावर्स प्लस वन करके मल्टीप्लाई।
आंसर आ रहा है 120। 120 आंसर आने के बाद हमको क्वेश्चन में पढ़ेंगे क्या बोला है, डायरेक्ट 120 टिक मत करना, हमको क्वेश्चन में बोला है the number of different factors. 75,600 खुद का भी तो फैक्टर है, हमको तो डिफरेंट फैक्टर्स निकालने हैं 75,600 के अलावा। 75,600 अकेला खुद का एक, खुद का एक फैक्टर है ना, वो खुद उसको हटाना पड़ेगा, क्योंकि हमको बोला गया है डिफरेंट फैक्टर्स कैलकुलेट करके बताओ। तो हम क्या करेंगे, ये 120 में से एक माइनस कर देंगे and you would get total number of factors as 119। तो करेक्ट आंसर जो होगा वो हमारा सी हो जाएगा। ठीक है, इसी से साथ हम लोग जो सारे क्वेश्चंस बाकी है वो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। आई होप सो आप लोग को इस लेक्चर में यहाँ तक जो भी चीजें बताई है वो सारी अच्छे से समझ आई है। ठीक है, तो आज की क्लास की शुभ समाप्ति करेंगे हम यहाँ। हैप्पी Learning और पढ़ते रहे, मेहनत करते रहे। Thank you.